मध्य प्रदेश की कानून व्यवस्थाओं पर सवालिया निशान खड़ा करते हुए समाजवादी पार्टी रीवा के एक पीड़ित परिवार को लेकर अनिश्चितकालीन धरने पर बैठ गई। सपा द्वारा दो नौजवानों की हत्या को लेकर पुलिस द्वारा लापरवाही करने को लेकर शासन प्रशासन पर गंभीर सवालिया निशान भी खड़े कर रही है। इसी के साथ पीड़ित परिवार परेशान होकर पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ के बंगले पर भी गया था, परंतु पीड़ित परिवार को कांग्रेस द्वारा भी कोई मदद न मिलने के कारण अब वह दोनों ही पार्टियों से नाराज़ होकर अनिश्चितकालीन धरने पर बैठ गया।
अ, मेरा नाम यश भारतीय है। मैं पूर्व प्रदेश प्रवक्ता हूँ समाजवादी पूर्व प्रदेश प्रवक्ता हूँ समाजवादी पार्टी का। और ये पीड़ित परिवार है जो 12 अक्टूबर से राजधानी भोपाल में धरना दे रहा है। इनकी किसी तरीके की कोई सुनवाई नहीं हो रही है। तब समाजवादी पार्टी मध्य प्रदेश को आगे आना पड़ा है इनकी मदद के लिए। ये कांग्रेस पार्टी के पूर्व मुख्यमंत्री और प्रदेश अध्यक्ष से भी मिले हैं, उन्होंने लेटर भी लिखा है, लेकिन कोई ऐसी कार्रवाई कांग्रेस पार्टी के पूर्व मुख्यमंत्री के द्वारा नहीं हुई जिससे इनको सहायता मिल चुके। इस कारण समाजवादी पार्टी आज इनके साथ धरना स्थल पर बैठी हुई है और हम लोगों ने ये मांग करने का काम किया आप लोगों के माध्यम से कि जो इस तरीके के अन्याय हो रहे हैं, उनके अन्याय को जिला स्तरीय और थाना स्तरीय पे ही कार्रवाई हो जानी चाहिए। हर व्यक्ति जिला स्तर पे और राजधानी भोपाल आने में सामर्थ्य नहीं होता है, आर्थिक रूप से संपन्न नहीं होता है। तो ये परिवार है, ये इसीलिए बैठा है कि इनका एक भाई दूसरे भाई को छोड़ने के लिए गाँव में जा रहा था, रास्ते में उसकी हत्या कर दी गई। पुलिस ये बताती रही पहले कि ये पानी में डूबने से इसका हत्या पानी में डूबने से ये मृत हुआ है। जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट हुई आई, उसमें पानी की पुष्टि नहीं हुई तो पुलिस बताने लगी एक्सीडेंट हुआ। जबकि पीड़ित परिवार का ये कहना है कि ये पूरी तरीके से हत्या है, हत्या का हत्या की इसमें एफआईआर दर्ज होनी चाहिए और जिनको ये नामजद चाहते हैं उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। समाजवादी पार्टी का ये कहना है कि नामजद अगर पुलिस रिपोर्ट नहीं कर रही है, एफआईआर नहीं कर रही, तो कम से कम हत्या का प्रकरण दर्ज करे और उस पर जाँच हो और जो भी हत्यारा है उस दोषी को सजा मिलनी चाहिए। ये पीड़ित परिवार बड़ी हिम्मत दिखाते हुए यहाँ भोपाल में आया हुआ है। तो हम समझते हैं कि इस तरीके से अगर न्याय व्यवस्था प्रदेश में चलेगी, कानून व्यवस्था प्रदेश में चलेगी कि छोटे से ग्रामीण क्षेत्र के व्यक्ति को अगर जिला स्तर पे आके यहाँ काम करना पड़ेगा, ये भूख हड़ताल पे रहे रीवा के अंदर, वहाँ पे भी प्रदर्शन किया, वहाँ जिला कलेक्टर और एसपी आईजी इनको गुमराह करते रहे, लेकिन कोई मदद नहीं हुई। अब इन्हें भोपाल राजधानी में आना पड़ा, यहाँ पे भी इनको कोई मदद नहीं मिल पा रही किसी तरीके कोई प्रशासनिक तरीके से या सरकार की तरफ से। तो अगर न्याय मांगने की ये प्रक्रिया चलेगी प्रदेश के अंदर तो मुझे लगता है अन्याय हावी होता चलेगा। और ये एक तरीके से कहीं ना कहीं जातीय हिंसा भी है, क्योंकि ये जो झगड़ा है ये छोटी जाति का बड़ी जाति के ऊपर अन्याय है। तो ये छोटी जाति बड़ी जाति की जो खाई प्रदेश में बनती जा रही है, जिस तरीके से मुख्यमंत्री शिवराज जी ने एक मंच पे कहा था कि आरक्षण कोई माई का लाल खत्म नहीं कर सकता, जो असमानता का अधिकार है उसको खत्म करने की आवश्यकता है।
न्यायपूर्ण व्यवस्था होगी तो ये शोषण खत्म होगा, लेकिन अगर अन्यायपूर्ण व्यवस्था रहेगी तो अन्याय बढ़ता चले जाएगा, अपराधियों के हौसले बुलंद होते रहेंगे। तो मैं समाज, समाजवादी पार्टी के माध्यम से ये अपील करता हूँ आप सब प्रेस के साथियों से कि ये पीड़ित परिवार को न्याय दिलवाएं और जिला स्तरीय या ग्रामीण स्तर पर जहाँ भी अन्याय हो रहा है उन सबको आप न्याय दिलाने का काम करें। अगर पीड़ित परिवार इस तरीके से राजधानी में आएगा तो ये हम सब लोगों को शर्मसार करता है कि प्रदेश की राजधानी हर व्यक्ति नहीं आ सकता, आर्थिक रूप से कमज़ोर है। ये उनका पीड़ित का छोटा भाई है, ये अपने छोटा सा एक काम करता था, 108 एम्बुलेंस में सर्विस करता था, ड्राइवरी करता था, आर्थिक रूप पे कोई मजबूत नहीं है, वो रोजगार भी इसका छिन चुका है। तो इस तरीके से काम अगर चलेगा तो मेरा पुनः आप लोगों से आग्रह है कि पीड़ित परिवार को न्याय दिलाएं और जो भी पीड़ित हैं कम से कम जिला मुख्यालय पर ये सारे काम खत्म हो जाना चाहिए, नहीं तो एसपी कलेक्टरों को बर्खास्त करना चाहिए जैसा कि गुना में किया गया। और मेरा ये मानना है गुना में जो कार्रवाई की गई वो अधूरी की गई। अगर एसपी कलेक्टर और आईजी राम बाबू जी को सस्पेंड किया गया है तो कहीं ना कहीं नरोत्तम मिश्रा जी को भी हटाना चाहिए, जो गृह मंत्री होने के नाते नैतिक जिम्मेदारी लें।